हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में मैं आप लोगों को दिखाऊंगा कि कैसे आप एमआई का जो टीवी है उसका सॉफ्टवेयर को अपडेट कर सकते हो। तो पहले जब टीवी खरीद के लाते हो तो उसका जो सॉफ्टवेयर होता है उसका वर्जन बहुत ज़्यादा पुराना हो जाता है जितना दिन जाता है। तो उसको आपको क्या करना है, चेक करना है कि सॉफ्टवेयर का नया अपडेट आया है या नहीं। तो अगर नया अपडेट आता है तो उस पर आप कैसे अपडेट करेंगे और अपडेट करते टाइम आप क्या-क्या चीज़ का ध्यान रखेंगे तो उसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो चलिए कैसे करेंगे, पहले आपको क्या करना है, आपका जो टीवी है उसको आपको कोई वाईफाई नेटवर्क के साथ कनेक्ट कर लेना है या R J forty five cable के साथ उसके उसमें इंटरनेट से कनेक्ट हो जाना है। तो उसके बाद आप क्या करेंगे, आप सेटिंग्स में आएंगे। तो मैं सेटिंग्स में चला जाता हूँ, जैसे सेटिंग्स को सिलेक्ट कर लिया तो उसमें चला गया। तो उसके बाद आप देखिए बहुत सारा ऑप्शन है, तो उसमें एक ऑप्शन है सिस्टम अपडेट। तो आप क्या करिए, ये सिस्टम अपडेट में आइए। तो उसके बाद ये जो देख सकते हो आप ऑटोमेटिक अपडेट ऑफ किया हुआ है। तो एमआई का जो टीवी वर्जन है तो उसमें आप चेक करेंगे तो उसमें देखिए एक नया अपडेट आ गया। तो इसमें क्या है, new updates M I T V nine point nine nine point one one dot one nine, ये स्टेबल अपडेट है। तो आपको स्टेबल अपडेट ही करना है। तो उसमें क्या क्या चेंजेस होगा उसमें दिया हुआ है। तो इसमें देखिए अपडेट नाउ बोल का ऑप्शन है, तो उसमें आप सिलेक्ट कर दीजिए। तो जैसे ही आप ओके करेंगे तो आपका क्या होगा, ये डाउनलोड होना चालू हो जाएगा। देखिए ये अभी डाउनलोड होना चालू हो गया है। तो इसमें हो सकता है ये कभी-कभी आपका साइज़ वेरी करता है, एक जी बी तक जा सकता है इसका साइज़। तो आपको क्या करना है, पूरा ये डाउनलोड करना है, उसके बाद रिबूट करना है। तो आपको रिबूट करते टाइम एक चीज़ का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है कि उस टाइम पे अगर आपका टीवी का पावर ऑफ हो जाता है तो टीवी ऑन भी नहीं हो सकता है, क्योंकि उसका सॉफ्टवेयर कोरप्ट हो जाएगा। तो आपको अगर कॉन्फिडेंस है कि आपका इलेक्ट्रिसिटी नहीं जाएगा, ये इंस्टॉल कंप्लीट हो जाएगा, तभी आप इसको करिए। तो आप ये डाउनलोड कर सकते हो, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। मगर जैसे ही उसको रिबूट करेंगे, स्टार्ट करेंगे, तो उस टाइम पे उसको कंप्लीट कर लेना है। उस टाइम पे अगर इलेक्ट्रिसिटी चला जाता है तो प्रॉब्लम हो सकता है। तो ये फाइनली आप अपडेट कर लेंगे तो उसका जो लेटेस्ट सॉफ्टवेयर अपग्रेडेशन है तो आपका टीवी में आ जाएगा, तो आप लेटेस्ट वर्जन को एंजॉय कर पाएंगे। तो thank you for watching watching this video. If you find the video is helpful then you can find then you can subscribe my YouTube channel. Thank you very much.